हेलो एवरीवन, सो कैसे हो आप सब। आज की इस वीडियो में मैं SLIQUE का ये हेयर रिमूवल टूल का इस्तेमाल करने वाली हूँ। बहुतों को लगता है कि काफ़ी अच्छा है, लेकिन पर्सनली मुझे ये उतना अच्छा नहीं लगा है। चलिए मैं आपके साथ अपना एक्सपीरियंस शेयर करती हूँ। देखिए, ये मुझे इस टाइप में दो पार्ट्स में मिला है, जिसमें कि एक जो है उसे आप Threading कर सकते हो, दूसरा आपको मिला है धागा। धागा भी काफ़ी लिमिटेड ही मिला है। और जब भी देखिए मार्केट से जब आप इसको ख़रीदते हो ना, तो इसमें पहले से लगा हुआ धागा कभी भी इस्तेमाल मत कीजिएगा, हो सकता है वो हाइजीनिक ना रहे, तो इसीलिए हमेशा आप धागे को चेंज कर लीजिएगा। धागा चेंज कैसे करना है, तो ये इसमें जो आपको धागों की इस तरीके की जो मिलती है ना कलेक्शंस, उसमें से आप एक रिमूव कर लो, उसमें से धागा आप आराम से निकाल सकते हो ऐसे। और फिर इनके जो दो एंड्स हैं धागे की, उनको हमें इसमें फंसाना है। तो चलिए फंसा लेते हैं। पहले धागे के पास जो गोल सा एक शेप रहेगा ना, उसको हमें यहाँ बाहर की तरफ अटकाना है, अंदर की साइड से लगाना है और बाहर निकालना है। उसके बाद अब इसको हमें ट्विस्ट करना है। आप जितने बार ट्विस्ट करना चाहो कर सकते हो, लेकिन आई गेस फाइव सिक्स टाइम्स से ज़्यादा आपको ट्विस्ट नहीं करना चाहिए। और अब इनकी एंड वाले पार्ट पे हम इसको फंसा देंगे। फिर बीच में जो हुक टाइप का दिया गया है शेप, हमें इसमें अब इसको फंसा देना है, ताकि ये धागा बिल्कुल टाइट हो जाए और टाइटली ये हमारे हेयर को पुल कर सके। चलिए, अब अगर आपको आप पहली बार इसका इस्तेमाल कर रही हैं, आपका आपका बिल्कुल एक्सपीरियंस नहीं है इस टूल के साथ ना, तो पहले आप अपने हेयर के सॉरी हैंड के हेयर को रिमूव कर लीजिए और उस पर थोड़ा सा काम कीजिए, वरना आपकी स्किन पे भी कट लग सकता है अगर आप डायरेक्ट अपने फेस के हेयर को रिमूव करने जाओगे तो। तो इसीलिए आप पहले अपने हैंड के हेयर के साथ कंफर्टेबल हो जाओ। अब यहाँ पे देखिए, मुझे Threading की ना सख्त ज़रूरत है। यहाँ पे बहुत सारे अनइवन हेयर मेरे आ चुके हैं। तो सबसे पहले तो हम एक मार्क लाइन यहाँ पे ड्रॉ करेंगे, जिसकी वजह से हमारा शेप परफेक्ट आए। तो अगर आप बिल्कुल न्यू हो, बिगनर हो और पहली बार Threading करने जा रहे हो, तो ये मार्क लाइन आप ज़रूर ड्रॉ कर लेना, वरना शेप कई बार ऐसा हो सकता है कि आपसे बिगड़ जाए। अब हमें क्या करना है, ये जो कैंची टाइप का एक्स शेप जहाँ पे बन रहा है ना, हमें उसमें फंसाना है अपने अनवांटेड हेयर को। और पहले तो स्किन को हम पुल कर लेंगे, वरना हमारा स्किन अगर इसके बीच में आ गया ना तो ब्लीडिंग होने के चांसेस हैं, स्किन पे कट लग सकता है। तो इसीलिए आप एक एक करके हेयर रिमूव करना। वैसे यहाँ पे आपको मौका नहीं मिलता है कि आप एक एक हेयर को रिमूव कर पाओ, ऊपर से दर्द भी बहुत होता है। यहाँ पे आप अंदाज़ा लगा सकते हो, देख लो मेरे आंखों में पानी आना शुरू हो गया है। तो मेरा एक्सपीरियंस काफ़ी ज़्यादा पेनफुल था और मुझे SELF-THREADING भी आता है, इसलिए मैंने इसका कंपैरिजन अपने SELF-THREADING से किया है। और मैं आप लोगों के साथ भी अपने एक्सपीरियंस शेयर करूंगी कि ये बेटर है या मेरा SELF-THREADING। तो ये देखो, आखिर आंसू निकल ही आए। तो बहुत ही ज़्यादा पेनफुल लगा है मुझे।
बट आप लोगों को दिखाना था, आप लोगों के लिए ये कितना अच्छा है या कितना बुरा है वो चीज़ें आप लोगों को दिखानी थी। तो वैसे मुझे ना ये फोरहेड के अनवांटेड हेयर्स को निकालने के लिए काफ़ी अच्छा लगा है। इससे आप अपने अपर लिप्स के भी हेयर रिमूव कर सकते हो आसानी से, क्योंकि जो SELF-THREADING में धागा होता है वो उतने अच्छे से ना जो फोरहेड है उसको नहीं निकाल पाता। एक चीज़ यहाँ पे आप देखोगे ना, फाइन लाइंस यहाँ पे नहीं आई है। ये देखो, बिल्कुल ऐसा नहीं लग रहा है ना कि मैंने Threading किया है, क्योंकि एक भी लाइन जो है इसका बिल्कुल क्लियर नहीं हुआ है। बस कहीं-कहीं से हेयर ऐसे मतलब थोड़े बहुत निकल गए हैं, जो इधर-उधर के थे वो तो मतलब निकल ही गए हैं, बट एक परफेक्ट लाइन ड्रॉ नहीं हो पाया है। अब यहाँ पे देखिए मेरा ये है SELF-THREADING स्किल और इससे मैं अब इसको निकालूंगी। यहाँ पे एक एक हेयर को ना रिमूव कर पाना बहुत ईजी होता है SELF-THREADING में। अगर आपको नहीं आता है तो आप मुझे कमेंट करके बताना, मैं आप लोगों के लिए एक सेपरेट वीडियो तैयार करूँगी और बहुत अच्छे से सिखाऊंगी कि SELF-THREADING कैसे किया जा सकता है। तो यहाँ पे देखो कितने आराम आराम से मैं एक एक बाल निकाल रही हूँ, उतना ज़्यादा पेन भी नहीं कर रहा है जितना कि उस स्लिक के टूल में किया था। तो यहाँ पे जैसे ही मैंने लाइन ड्रॉ किया है केवल वहीं के हेयर मैं खींच कर निकाल पा रही हूँ। तो वैसे मुझे पार्लर जाना नहीं पड़ता, मुझे जब ज़रूरत पड़ता है मैं खुद से SELF-THREADING कर लेती हूँ। और अब यहाँ पे हम अपनी लाइंस को क्लीन कर देते हैं और देखते हैं कि किस तरीके का यहाँ पे हुआ है ये Threading. और यहाँ पे आपको ना एक क्लियर लाइन मिल जाएगा, परफेक्ट शेप दिखेगा अच्छी तरीके से कि किस तरीके की Threading हुई है। और वहीं आप स्लिक वाले साइड को देखिए तो यहाँ पे बिल्कुल भी लाइन पता ही नहीं चल रहा है, ऊपर से जहाँ तहाँ से हेयर निकले हैं ना तो ये और भी ज़्यादा ख़राब लग रहा है। तो अब ये जो स्लिक वाला Eyebrow है मैं इसको भी सेट कर लेती हूँ ताकि ऐसा बिल्कुल ना लगे कि एक मैंने प्रोफेशनल से Eyebrow threading करवाई है और दूसरा मैंने नूब से करवाया है। तो इसीलिए इसको भी मैं थोड़ा ठीक कर लेती हूँ, लाइन परफेक्ट दे लेती हूँ। देखिए स्लिक वाले ऐसे टूल्स खरीदने से अच्छा है कि आप SELF-THREADING सीख लो, ये आपको कहीं भी कभी भी काम देगा ही। बहुत अच्छा होता है SELF-THREADING करना। मतलब देखिए पार्लर जाना भी बुरा नहीं है, वो भी मतलब कम टाइम में आपके Eyebrow को अच्छे से सेट करके दे देते हैं। लेकिन अगर मान लो ऐसे जगह पे है, ऐसे जगह पे आप जाते हो जहाँ पे आपने आप कभी गए नहीं हो, वहाँ पे आसपास के पार्लर आपको पता नहीं है, बट Threading आपको नीड है, तो इसलिए SELF-THREADING काफ़ी अच्छा है इस टूल के कंपैरिजन में।